प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हो आप? आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। तो आइए हम आज का हमारा अध्याय प्रारंभ करते हैं। हमारे अध्याय का नाम है भागीरथी। यह एक नदी का नाम है। अहो पावनी गंगा संसारे बहव्यः नद्यः सन्ति। अर्थात अहो पावनी गंगा, पवित्र गंगा नदी, संसारे बहुत बहव्यः नद्यः सन्ति, अर्थात इस संसार में बहुत सी नदियां हैं। गंगा तासु सर्वासु श्रेष्ठा पूज्या च अस्ति। गंगा नदी उन सभी नदियों में सबसे ज़्यादा श्रेष्ठ और पूजनीय मानी जाती है। गंगायाः जलम यथा पवित्रम निर्मलम च विद्यते तथा कस्यापि नद्याः सरोवरस्य कुल्यायाः निर्झरस्य वाप्या वा नास्ति। अर्थात गंगाया जलम, गंगा का जल यथा पवित्रम निर्मलम विद्यते, जितना गंगा का जल पवित्र और निर्मल स्वच्छ माना जाता है, तथा कस्यापि ही नद्या अर्थात किसी भी नदी का, सरोवर अर्थात तालाब का, कुल्यायाः अर्थात नहरों का, निर्झरस्य अर्थात झरनों का या वाप्याः बावड़ियों का नहीं माना जाता। अर्थात कहने का मतलब है कि जितना पवित्र और स्वच्छ जल गंगा नदी का माना जाता है, उतना किसी भी तालाब का, नदी का या झरनों का या बावड़ियों का नहीं माना जाता। जनाः ताम भागीरथीम अपि कथयन्ति, और लोग उसको भागीरथी के नाम से भी जानते हैं। गंगा हिमालयस्य गंगोत्री नामक स्थानात् लघुधारा रूपेण निस्सरति। अर्थात गंगा नदी हिमालय के गंगोत्री नामक स्थान पर एक बहुत छोटी धारा के रूप में निकलती है। हिमालयस्य बहवो औषध वनस्पतीनां सारेण सह अस्यां मिलन्ति। अर्थात हिमालय के बहुत सारी औषधियाँ और वनस्पतियों के साथ मिक्स होकर यह नदी मिलती है। अर्थात इस नदी में हिमालय की बहुत सारी औषधियाँ मिलती है और उसी के द्वारा यह जल आगे बढ़ता है। अस्मात् अस्याः शीतलं स्वच्छं वारि रोगहारी स्वास्थ्यकारी उर्वरं च भवति। अर्थात ये कहते हैं कि अस्मात् इसी नदी के द्वारा अस्याः शीतलं स्वच्छं वारिम, इसका शीतल स्वच्छ जल रोगहारी स्वास्थ्यहारी च उर्वरं भवति। अर्थात इसका स्वच्छ जल लोगों को स्वास्थ्य बनाता है और उपजाऊ जमीन देता है।
भारतीय सभ्यतायाः संस्कृतेश्च जन्म अस्या कुलया एव अभवत्। कहते हैं कि भारतीय सभ्यता का और संस्कृति का जन्म ही इसी कुल में हुआ था। अस्याः उत्संगे या भूमि अस्ति सा स्वर्णभूमि वर्तते। कहते हैं अस्याः उत्संगे अर्थात इसकी गोद में या भूमि अस्ति, जो भूमि है सा स्वर्ण भूमि वर्तते, वह सोने की भूमि कही जाती है। अस्याः जलम प्राप्य एव उपवनानि फलन्ति, लता विकसन्ति, पादपाः हसन्ति। अर्थात अस्या जलम प्राप्य, इसका जल प्राप्त करके ही उपवनानि फलन्ति, अर्थात बगीचे फलते हैं, फूलते हैं, लताः विकसन्ति, लताएँ विकसित होती हैं और पादपाः हसन्ति, पेड़ पौधे हंसते हैं। कहने का तात्पर्य है कि गंगा नदी के जल से ही हमारे यहाँ पर वन और उपवन खिलते हैं, अर्थात उपजाऊ बनते हैं। अस्याः सलीले कदापि कीट अर्णवः न जायन्ते, अर्थात इसके जल में कभी भी कीड़े नहीं होते। अस्माद् एव हेतो मनुष्याः अस्याः जलम अमृतम कथयन्ति, और इसी कारण से यहाँ के लोग इसे अमृत कहते हैं, अर्थात गंगा नदी के जल को अमृत कहा जाता है, जिसका कारण है कि इसके पानी में कभी भी कीड़े नहीं पड़ते। गंगायाः तटे एव हरिद्वारं प्रयागः वाराणसी च एतानि प्रधानानि तीर्थस्थानानि सन्ति। कहते हैं कि गंगा तटे एव, गंगा नदी के तट पर ही हरिद्वार, प्रयागराज, वाराणसी इस प्रकार के अनेक प्रधान तीर्थ स्थान मौजूद हैं। अपरतः कर्णपुरः, पाटलिपुत्र, कलिकाता प्रभृतानि यांत्रिक उद्योगैः समृद्धानि नगराणि अपि गंगाया तटे एव विद्यन्ते। कहते हैं कि अपरतः और दूसरी तरफ कर्णपुर, पाटलिपुत्र, कलिकाता अर्थात कलकत्ता प्रभृतानि से लेकर, अर्थात इतने सारे शहर कर्णपुर, पाटलिपुत्र, कलकत्ता से लेकर यांत्रिक उद्योगानि समृद्धानि, अर्थात जितने भी यांत्रिक उद्योग हैं, बड़े-बड़े इंडस्ट्रीज लगी हुई है, उन सारे समृद्ध नगरों का भी गंगा नदी के तट पर ही आवास है। अर्थात गंगा नदी के तट पर बड़े-बड़े शहर और यांत्रिक उद्योग लगे हुए हैं। इत्थं मातेव एषा नदी जनान उपकरोति, अर्थात यह नदी मातेव माता के समान ही लोगों का उपकार करती है।
कविरपि अस्याः गौरवम उपगीतम गीयन्ते। और जितने कवि हैं, वे सभी भी इसके गौरव का उपगीयन्ते, अर्थात इसकी शान में गीत गाते हैं। ग्रीष्मकाले अपि जलेन पूर्णम अस्ति गंगायाः पाटम। कहते हैं कि ग्रीष्मकाले अपि गर्मी के समय में भी जलेन पूर्णम अस्ति, यह जल से पूरी भरी रहती है। गंगाया पाटम, अर्थात गंगा जो का जो पाट है, वह जल से पूर्ण रहता है गर्मी के समय में भी। प्रसिद्धा यमुना नदी प्रयागे गंगया सह मिलति, यत्र यमुनायाः नीलं जलं गंगायाः च शुद्धं जलं सम्मिलितः। कहते हैं कि प्रसिद्धा यमुना नदी, जो प्रसिद्ध यमुना नदी है, प्रयागे गंगाया सह, प्रयाग में गंगा के साथ मिलती है और यमुनायाः नीलम जलम, यमुना का नीला जल गंगा के शुद्ध जल के साथ वहाँ पर मिल जाता है। कहने का तात्पर्य है कि प्रयाग में गंगा और यमुना का मिलन होता है, जहाँ यमुना का नीला पानी गंगा के शुद्ध जल से मिलता है। बहु मनोहरः वर्तते सह संगम। वह बहुत ही मनोहर लगता है जब गंगा और यमुना नदी आपस में मिलती है, उनका संगम होता है। बंगदेशे गंगायाः पाटम बहु विततं गंभीरं च विद्यते। अर्थात बंगदेश में गंगायाः पाटम, गंगा का पाट बहु विततं गंभीरं च विद्यते, बहुत गंभीर दिखाई देता है। तत्र संचरन्ति अग्निनौकाः इतस्ततः, और वहाँ पर अग्नि नौका अर्थात अग्नि से चलने वाली जो नौका अर्थात नाव है, वह इधर उधर दिखाई देती है। तत्साधनई जनाः वाणिज्यम कुर्वन्ति, और उसी के द्वारा वाणिज्य अर्थात व्यापारी लोग अपना व्यापार करते हैं। तत्र संचरन्ति अग्निनौकाः इतस्ततः, और उस नदी में इधर उधर अग्नि नौका वहाँ पर विचरण करती है। तत्साधनई जनाः वाणिज्यम कुर्वन्ति, और वहाँ पर व्यापारी लोग उसी नदी में उसी नौका के द्वारा व्यापार करते हैं। गंगायाः गंभीरे जले मत्स्याः कूर्माः मकराः इति बहुविधाः जीवाः वसन्ति। अर्थात गंगा नदी में, अर्थात गंगा नदी की गहराई में जले मत्स्याः मछलियाँ, कूर्माः अर्थात कछुए, मकराः और मगरमच्छ बहुविधाः जीवाः वसन्ति, और वहाँ पर बहुत प्रकार के जीव गंगा नदी की गहराई में पाए जाते हैं।
प्यारे विद्यार्थियों, हम सभी ने आज इस पाठ के माध्यम से भागीरथी अर्थात गंगा नदी के बारे में जाना, जहाँ पर हमने यमुना नदी का भी अध्ययन किया, कहाँ पर इन दोनों नदियों का संगम होता है, ये नदियाँ किस प्रकार भारत की ज़मीन को उपजाऊ बनाती हैं और भारत के अनेक क्षेत्रों में इस नदी का बहना और उसके किनारों पर बड़ी बड़ी इंडस्ट्री का होना हमें बताता है कि गंगा नदी हमारे लिए कितनी महत्वपूर्ण है। गंगा नदी मात्र एक नदी नहीं है, यह हमारी आस्था का विषय है जो हमारे लिए अमृत तुल्य जल देती है। प्यारे विद्यार्थियों, मैं आशा करता हूँ आप सभी को यह पाठ समझ आया होगा। आप सभी अपने स्तर पर इस पाठ का हिंदी अनुवाद अवश्य कीजिएगा।